एक अच्छा टॉस जीता इनको पर इस्थितियों का लाब उठाते हुए योजना के अनुसार खिलना होगा और ये हैं वो खिलाडी जो दोनों टीमों के लिए एक रोमांचक मैच ये आये सलामी बल्ले बाज तेज गेन बाज को लाया जा रहा है इस छोर से इनिंग की पहली गेन का सामना करते हुए दो रन का कॉल रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उंदर रहे दोनों बल्ले बाजो के बीच कमाल का शॉट दो रन मिल सकते हैं रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उंदर रहे दोनों बल्ले बाजो के बीच इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां अच्छ गेंद को देखा ही नहीं वहां को पुद्वी गेंद बाजी और प्षे द्रक्षण से बल्ले बाज को एक एक रंड के लिए संगर्श करा रहे हैं बहुत बढ़िया कप्तानी खबर्दत गेंद बाजी और एक अला केच बल्ले बाज पवेलियन की ओर जाते हुए हताश निराश उदास बल्ले बाज नई गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार चुरा लिया है एक रंड बड़िया रं इन बिट्रीन दे लिकेंट से दिखते हैं टीवी अंपायर क्या कहते हैं कितना करीब हो गये पीडलर्स को लगते कि जाल में फस गएं गेंद उठाई और निशाना सीधा स्टम्स की और चलिए देखते हैं कि बड़ी स्क्रीन क्या दिखाती है और ये नॉट आउट इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रंणिंग बिट्विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोक सकता एक एक एक्स्ट्रा रं चुराने से और ये शॉट बस एक रं ही निकाल पाए दूसरे छोर से तेज गती के गेन बस को लाया गया है ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है लो शॉट गया हवा में और गैप ने भी गया उपर से मारने का मन बना लिया था और सक्षम हुए करने में चलिए देखते हैं के अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी यहां तो नाक के नीचे से एक रंच चुरा लिया बॉस बल्ले बास हमेशा रंच चुराने के लिए तयार रहते हैं रणिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उमदा रही है दोने बल्ले बास के बीच गेंद बास अपने पसंदीदा छोर से गेंद बास ही कर रहे हैं पतरना केंद और सीधा बल्ले बास के शरीप पर लगी अमपायर का इशारा डेड बॉल इनकी धीमी गतिकी गेंद से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्थ हो सकती है खेल ले की कोशिश और पूरी तरा चुप काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लोट में थी गेंद गेंद बास बल्ले बास के दिमाग को पढ़ रहा है और उनकी योजनों पर पानी फेरे जा रहा है ये बढ़िया रनेंग अध्भूत रनेंग बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नॉट आउट देते हुए इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहां शॉट अलफाज कम पड़ जाए इस शॉट का वर्नन करने में ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म अफिस लाइफ वाह क्या बात है हवाई शॉट खूपसूर की से लगाया बहुत उम्दा यह तो रिपले में और भी बहतर लग रहा है बल्ले बाज ने गेंद बाजी को सधारन बना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका बल्ले बास तो ऐसे कॉंफिडेंस में हैं कि बॉलर को बता रहे हैं कि अगली बॉल कहा हम आरेंगे दर्शक यहां बाउंडरी की आस लगाए बैठे हैं बहुत उत्साहित यह वाइड होगी भाईया चलिए दुबारा डालिए गेंद पील्डर है कवर पर जाबास चौर असानी से खेला है बहुत अच्छी लैं में नजर आ रहे हैं इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहा मारेंगे यह बॉल तो लगी होगी उनको जो मदद इस गेंद बास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा पर ले बास की आँखे तो खील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंद बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का बल्लेबास अपनी पहली गेंग की तैयारी करते हुए गेंग की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहां एज और कोई नुकसान नहीं बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेबासों की बीच में अच्छी रणी मिट्वीन दुट्विकेट्स पूरी तरह मिस्स किया वहां निराश लग रहे हैं वहां मेरी माने तो अपने आपको खुश किसमत समझे जो बीच वीच में यही खड़े हैं है टारेक्ट हिट फील्डर का और एक बहुत ही महत पूर्न विकेट जाए बहुत निराश लग रहे हैं ओ, बहुत ही भेदरीन कप्तानी यहाँ, इसे कहते हैं होमवक करके आना, बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है, जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बल्लेबास देजी से और असानी से मिले दो रहा है बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेबास की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स दूसरी ओवर की शुरुआत यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है बल्लेबास नहीं गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार बड़ी अटाइमिंग एक रन असानी से पूरी किये जा सकती है और बल्लेबास दो रन का कॉल देते हुए बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्लेबासों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहाँ फील्डर के बाजू से रन चुरा लिया इन्हों ना फील्डर है कवर पर हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहाँ और यह आउट जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में खेल दिया है गाप में और यह एक रांड चुरा लिया है एक रांड बड़िया रांड इन बिट्रीन दे विकेंट सेंग यह तो चीत है कि रफ्तार से भग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में पहली बॉल पे आउट हो गए बहुती बड़िया गेंद और बहुती बदकिस्मत बल्ले बास काभीले तारीफ गेंद बाजी और बहुती संतुश लग रहे हैं गेंद बास बल्ले बास नई गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार टारेट हेट और अंपायर ने उंगली उपर करी एक लंबा रास्ता तै कर रहे हैं पवेलियन की ओर जाते हुए तेज गदी के गेंद बाजों को काफी असानी से खेला इन्होंने दो रन का कॉल बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दुट्विकेट्स अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए ये स्पिनर्स के सामने विक्राल रुप धारन कर लेते हैं बहुत ही अच्छी ठाल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में बड़िया रणी मिट्वीन दुट्विकेट्स नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए और दूसरे शोर पे भी तेज गेंदबास को ही लाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहाँ फीजियो क्यों गुलाने की आवशक्ता हो सकती है बैट्समन खायल फील्डर है कवर पर बड़ी ही तेज गटी की गेंदबास अपने पसंदीदा छोर से गेंदबास ही कर रहे हैं अपनी पेस में परिवर्तन लाने की जरूरत है यहाँ गेंदबास को बल्लेबास बहुत आसानी से उन्हें चोके छक्के लगा रहे हैं खतरनाद गेंदबास और सीधा बल्लेबास के शरीप में लगी अंतिम ओवरों में बल्लेबासी टीम को विकेट जरूर हाथ में रखनी चाहिए उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बेतरीन चोका जबर्दस प्रहार क्या संपर्थक गेंद और बल्लेका हम एक रोमान्चक खेल देख रहे हैं अच्छा लग रहे कि दर्शक भी इसमें शामिल है कमाल का शौर्ट दो रण मिल सकते हैं अच्छी रणी में अच्छी रणी मिट्वीन विकेट्स ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पर फिल्डर लगा दिया है यह शौट गया हवा में और गैप में भी जया यह चुरिंदा शौट्स बहुत ही बैदरीन खेलते हैं फिल्डिंग में परिवर्तन क्या इनके तरकश में से एक और चौका निकल सकता है चलिए देखते हैं हेलारान तेजी से लेते हुए है रणिंग बिट्वें दो वेकेट्स बहुत ही उंदा रही है दोनों बल्ले बाजों की बीच पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहां बहुत ही बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स गेंद बाज अपने पसंदीदा छोर से गेंद बाजी कर रहे हैं क्या शॉट लगा है करारी मार बहुत लै में नजर आ रहे हैं सीधा फीड़र के पास बल्ले बाज सरलता से खेल पा रहे हैं इस शॉट को यह बहुती कठिन फीड़ है गेंद बाजी करने के लिए गेंद बाज को अपनी लाइन और लेंथ बड़ी सटीक रखनी होगी अतियुत्तम इस गेंद को पड़ा भी है और जड़ा भी है एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी बड़ी अटाइमिंग एक रंड असानी से पूरी किया सकती है और बल्ले बास दो रंग का कॉल देते हुए बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बासों की बीच में अच्छी रंणी मिट्वीन दे विकेट्स गेन बास बल्ले बास के पास गए और कहा कि आज आपका भागया अच्छा है और बल्ले बास का कोई मन नहीं है उनसे मू लगने का जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका गेंद की लेंग्ट का अनुमान तो इन्होंने बहुत ही जल्दी लगा लिया था बहुत ही खुबसूरत शोर्ट चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी खीच के मारा है गेन गोली की तरह सीमा रिखा के उस पार जाती हुई बहुत ही सरल शोर्ट था ये बल्लेबास का गेंद की रफ्तार का पूरा उप्योग करते हुए गेंद को पहुचा दिया है बाउंडरी लाइन के उस पार ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है खेलने की कोशिश और पूरी तरह चुट मौजूदा रन रेट को देखते हुए बल्लेबास अपने रूप बदल रहे यह शॉट गया हवा में और गैप ने रूप बहुत लैं में नजर आ रहे हैं वोई फिल्डर मौजद नहीं वहां और गेम शीमा रेखा के पार बल्लेबास ने गेद बाजी को सधारन बना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहां और यह आउट जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा बहुत ही खराब शोर्ट सेलेक्शन ना प्लेस कर पाए ना टाइम और सीधा फिल्डर के हाथ में कैच दे बठे इनिंग की आखरी बॉल ये रही आपके सामने विकेट समाल के खेट तेज गेनबास को लाया जा रहा है इस छोर से इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेनबाजी करनी होगी यहाँ ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बलेबास को देखते हुए कवर्स पर फिल्डर लगा दिया जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा खेंद दिया है गाप में और यह एक रांड बलेबास नहीं गेनद खेलने के लिए पूरी तरह तयार कि चुरा लिया है एक रांड बड़िया रन इन बिट्रीन दुट्रीन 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 कि अक्रामा कप्तानी अधिर एक फील्डर तीज कच के दाएरे के अंदर सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं और दूसरे शोर पे भी तेज गेनद बास को ही लाया जा रहा है ओ बहुत ही भेदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है लाइन और लेंग्ट मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते यह बहुत ही बढ़िया सिक्स तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और चक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे बदकिस्मत रहे हैं वहाँ बॉल सीधा फिल्टर के हाथ में ये स्पिनर्स के सामने विक्राल रूप धारन कर लेते हैं बॉल सीधा फिल्टर के हाथ में कोई रन नहीं कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फिल्ट प्लेस्मेंट्स लगाए हैं आज यहाँ बॉलिंग में परिवर्थन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ शॉट गेमबास के पुरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रन बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहाँ लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेनबाजी करनी होगी यहाँ ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया है जो मदद इस गेनबाज को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरिट एंड होगा और दूसरे शोर पे भी तेज गेनबाज को ही लाया जा रहा है पावर प्ले की समापती और अब फिल्डिंग टीम दो से अधिक फिल्डर्स को सर्कल के बाहर रख सकते हैं बहुत ही अच्छी थालमेल दॉनो बल्ले बाजों की बीच में बढ़िया रनिंग एट्वी दे वाटेट्स नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए कि रॉनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उम्दर रही है दोने बल्ले बाजों की बीच क्या चाबुक शॉट लगा है ऐसी शॉट की अवाज सुनते ही मन मंत्र मुख दो जाता है एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे खेंद दिया है गैप में और ये एक रण गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाज ही कर रहे है चुरा लिया है एक रण बड़िया रण इन बिट्वीन दो विकेट्स ये स्पिनर्स के सामने विक्रा रूप धरन कर लेते हैं और ये शॉट बस एक रण ही निकाल पाए इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहां ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है यह बढ़िया रणेंग अधभुत रणेंग गेंदबाज अपने पसंदीदा छोर से गेंदबाजी कर रहे हैं दो रण का कॉल यह तो अच्छीत है कि रफतार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में सीधा फील्डर के पास बल्ले बास सरलता से खेल पा रहे हैं इस चौट को कप्दान बड़े चौकनने रहते हैं अपनी फील्ड प्लेस्मेंट्स को लेकर गैप में खेल दिया है दो रण की कोशिश होगी यहां यह तो चीत है कि रफ्तार से भाग रहे हैं एक को दो में बदल रहे हैं और दो को तीन में तर दो चूँछ को अ-चैन्स कर दोंगा बाग मद्वन कर देव प्लेधिन कर दो दूख्जा प्लेहां टूसरे चोर से टेज गठी के गेंबस को लाएर 2 अच्छास ग्टेम के प्लेयर आपस में एक बुसरेगा हाथ मिलाते हो लट्सक्राचलाइब आर मैंच और मैंच इंग